Hello friend and welcome to fillerform और आपका स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि नेट एग्जाम के बाद हमें कितना पैसा मिलेगा। तो ये आंसर बिल्कुल जाना जरूरी है यार, हम लोग नेट एग्जाम के लिए मेहनत करें तो क्या फ़ायदा है नेट एग्जाम का, कितना अमाउंट मिलेगा, जेआरएफ में कितना अमाउंट मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं। जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, जहां पर आपको रोज जाना ग्यारह बजे, दो बजे, नौ बजे फ्री ugcnet की ऑनलाइन क्लासेस मिलती है, बिल्कुल फ्री है, कोई भी आपसे चार्ज नहीं लिया जाएगा। साथ में दोस्तों आप इनका एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर आपको पाँच हज़ार M C Q, P Y Q, ग्यारह पंद्रह mock test, live classes, sample paper, सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। दोनों लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश में भी है दोस्तों, और आपको सेकंड पेपर का भी कंटेंट यहाँ पर मिल जाएगा। तो जिन्होंने डाउनलोड नहीं किया एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, लिंक मैंने मेंशन कर दिया है। साथ में दोस्तों आप हमारा व्हाट्सअप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों नेट एग्जाम में सबसे बड़ी चीज़ क्या है, अगर आप नेट एग्जाम क्वालिफाई करते हो तो आपको कॉलेज में असिस्टेंट और प्रोफेसर के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर जॉब जॉब नहीं मिलती, यहाँ पर आप ओनली अप्लाई कर सकते हो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। ये इसलिए नेट एग्जाम होता है। अब आप लोग बोलेंगे सर पेमेंट कितना मिलता है, जैसे अगर आप जेआरएफ क्वालिफाई करते हो तो आपको थर्टी फाइव अमाउंट मिलता है, तो ये थर्टी फाइव थाउजेंड अमाउंट कब मिलेगा ये भी जानना जरूरी है। दोस्तों ये थर्टी फाइव थाउजेंड अमाउंट कब मिलता है आपको, जब आप लोग पीएचडी में अप्लाई करोगे। जब तक अगर आप लोगों ने पीएचडी में अप्लाई नहीं किया आपको ये अमाउंट नहीं मिलेगा, ठीक है। जैसे आपका नेट, जैसे आपका जेआरएफ क्वालिफाई हुआ तो आपको पीएचडी में अप्लाई करना पड़ेगा, और पीएचडी में अप्लाई करने के बाद आपका जो पेमेंट है पैंतीस हज़ार रुपये वो आना स्टार्ट होगा। समझ में आ गया? तो पैंतीस हज़ार ऐसे नहीं कि आपने जेआरएफ किया और आपको पैंतीस हज़ार रुपये मिल जाएंगे, नहीं, ऐसा नहीं होता है। आपको पीएचडी कॉलेज में एडमिशन लेना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको अमाउंट मिलेगा। तो ये तो हो गई जेआरएफ की बात। तो सर अगर हमारा जेआरएफ नहीं होता है तो नेट में क्या मिलेगा, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, नेट में आपको असिस्टेंट प्रोफेसर की मान्यता मिलेगी, पर नेट में आपको एक रुपया भी नहीं मिलेगा, जीरो रुपये मिलेंगे। कहीं से कुछ भी स्कॉलरशिप नहीं आएगी, कहीं से कोई भी पेमेंट नहीं देगा। तो कोशिश क्या करनी है कि हम जेआरएफ लेके आए। जेआरएफ में दोस्तों आपको तीन साल तक पैंतीस हज़ार रुपये मिलते हैं और दो साल तक आपको अनदर अमाउंट मिलता है, डिपेंड ऑन your PhD पे। तो तीन साल तक पैंतीस हज़ार रुपये काफ़ी होते हैं दोस्तों। अगर एक साल के तीन लाख रुपये हो गए, तो देख लीजिए कितना अमाउंट आपको मिल रहा है। तो कोशिश क्या करनी है आपको इस बार कि आपका जेआरएफ लेके आए, और नेट एग्जाम भी काफ़ी अच्छा लेवल है, बट कोशिश ये करो कि जेआरएफ लेके आना है। सपने बड़े होंगे तो मेहनत करने में मजा आएगा। छोटे सपने कोई भी देखता है, सपने देखो तो बड़े देखो। जब जहाँ पर आपको कमाई के साधन मैं बता रहा हूँ, अगर आपका जेआरएफ होता है तो पैंतीस हज़ार रुपये तो आएंगे। आप लोग कॉलेज में असिस्टेंट और प्रोफेसर भी बन जाओगे तो वहाँ से भी आपको चालीस हज़ार रुपये तक आ जाएगा। फिर आप अपनी बुक भी और पब्लिश कर देना, मतलब मंथली आपको एक लाख रुपये इजीली मिल जाएगा और आपका साथ में पीएचडी भी हो जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching this video. Have a nice day, take care.